अब प्रदेश की सबसे हाई प्रोफाइल सीट नंदिग्राम में केंद्रिय मंत्री धर्मेंद्र प्रधान की चुनावी रैली में हमला हुआ है वारोप है कि यह हमला तुर्णिय कॉंग्रेस की ओर से करवाया गया है इस हमले में भाजपा का एक कारेकरता बुरी तरीके से जखमी है केंद्रिय मंत्री धर्मेंद्र प्रधान खुदी कारेकरता को अस्पताल लेकर गया उन्होंने आरोप लगाया कि TMC के गुंडों ने यह हमला किया था पच्छिम बंगाल में राजनितिक हिंसा का दौर खत्म होता नहीं दिख़ा केंद्रिय मंद्रिय धर्मेंद प्रधान की रैली पर हमला होता है इसमें एक कारेकरता गंभीर रूप से घायल हो जाता है तो यह तस्वीर आप नंदिक राम की देख़र केंद्रिय मंद्रिय धर्मेंद प्रधान की रैली पर हमला हुआ इसमें बीजे पी का एक कारेकरता कंभीर रूप से जख्मी हो गया है यह धर्मेंद प्रधान का वो ट्विट जिसमें वो साफ तोर पर कह रहे है कि इस घटना के पीछे टीमसी का हाथ है तो इसके साथ ही उन्होंने साफ तोर पर मांग की है कि अर्दसानिक बलो की बलंगाल चुनाव को लेकर तैनाती की जानी चाहिए आप देख रहे हैं पच्छी बंगाल में हिंसा का दौर चारी है